तो आइए आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं anganwadi सेविका का जो है छुट्टी है, जो कि आप लोग देखेंगे तो 2024 में कितना है और यहाँ पे आप लोग को जो है 2023 में कितना है और आप लोग को जो है कौन-कौन सा जो है छुट्टी आप लोग को छोड़ दी गई है, यानी कि जो है घटा दी गई है, इसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो सभी anganwadi सेविका ध्यान से देखें। तो सबसे पहले आप लोग ध्यान दें कि जैसे कि देखिए कि ये आप लोग देख रहे होंगे कि ये 2023 का है और यहाँ पे ये 2024 का है, ठीक है। यहाँ पे आते हैं तो ये आप लोग देखेंगे तो अभी जो है फिलहाल में आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो है बसंत पंचमी है, ठीक है, ये बसंत पंचमी। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो दीपावली और यहाँ पे जो है भैया दूज, यानी कि जो है तीन पर्व का जो है यहाँ पे इसमें घटा दी गई है। किसमें, यानी कि आप लोग को जो है 2024 वाले में। तो चलिए हम लोग जानते हैं, अभी आप लोग ध्यान से देख सकते हैं जो कि टोटल इनका जो है छुट्टी था, जो कि anganwadi केंद्र का अवकाश थी, जो कि 13 दिन थी, ठीक है। लेकिन अभी भी आप लोग देखेंगे तो 2024 में भी जो है अभी आप लोग देखेंगे तो 13 दिन टोटल दिया गया है, ठीक है, अवकाश। लेकिन किस किस में बढ़ाई गई है, किस में घटाई गई है, इस सभी के बारे में सबसे पहले जानते हैं। तो चलिए सभी anganwadi सेविका ध्यान से देखें। इससे पहले भी आप लोग को जो है लेटर जारी किया गया है और आप लोग के ब-, के पास भी पहुंचा होगा। तो सबसे पहले देखिए कि अभी आप लोग देख रहे होंगे इस तरह का जो है तालिका दिया गया है जो कि 2024 का है और आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो ये पर्व दिया गया है, ठीक है, जैसे कि महाशिवरात्रि होगी जो कि आठ, 8 मार्च की होगी और शुक्रवार की। इससे पहले आप लोग को क्या था कि फर्स्ट ही में जो है आप लोग को बसंत पंचमी आती थी जो कि आप लोग को जनवरी में आती थी। तो ये सेकेंड में आप लोग को जो है फर्स्ट नंबर में से जो है बसंत पंचमी को हटा दी गई है। इसके द-, जगह पे जो है आप लोग को, अ, यहाँ पे देखेंगे तो छठ पूजा की जो है एक दिन की छुट्टी रहती थी, यहाँ पे बढ़ा दी गई है। इसी तरह से जो है आप लोग यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोग को जो है 2 नंबर में जो है होली है जो कि आप लोग को जो है 27 मार्च की होगी और ये बुधवार को पड़ेगी। इसी तरह से जो है आप लोग 3 में देखेंगे तो आप लोग को ईद दिया गया है, ठीक है, 11 अप्रैल को होगी जो कि आप लोग को गुरुवार की होगी। और इस तरह से जो है रामनवमी है जो 17 अप्रैल को होगी और यहाँ पे बुधवार को होगी। इसी तरह से जो है 5 नंबर में बकरीद आप लोग देख रहे होंगे 17 जुलाई की होगी जो कि आप लोग को सोमवार की होगी। इसी तरह से आप लोग देखेंगे तो मुहर्रम है जो 17 जुलाई की होगी और ये बुधवार पड़ेगी। इसी तरह से आगे आप लोग देखेंगे तो सातवां में आप लोग देखेंगे तो कृष्ण जन्माष्टमी है जो कि आप लोग को 26 अग-, अगस्त को होगी और ये सोमवार पड़ेगी दिन, ठीक है। इसी तरह से आप लोग देखेंगे तो 8 में आप लोग देखेंगे तीज है जो कि आप लोग को जो है 6 सितंबर को पड़ेगी और ये शुक्रवार को पड़ेगी। इसी तरह से आप लोग देखेंगे जितिया है जो कि आप लोग को जो है 25 सितंबर को पड़ेगी जो कि आप लोग को बुधवार पड़ेगी। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे 10 में आप लोग को दुर्गा पूजा है जो कि आप लोग देखेंगे 11 एवं 12 अक्टूबर को जो है शुक्रवार एवं शनिवार को जो है आप लोग को पड़ेगी। इस तरह से जो है ग्यारहवा में आप लोग देखेंगे तो छठ पूजा है, जो कि आप लोग को जो है सात और आठ नवंबर गुरुवार और शुक्र शुक्रवार को जो है पड़ेगी। तो इतना आप लोग ध्यान दें कि लगातार में अगर आप लोग को एक एक होती है तो यहाँ पे टोटल ग्यारह है और यहाँ पे दो दो किया गया है। तो यहाँ पे टोटल आप लोग को जो है anganwadi केंद्र का यानी कि टोटल अवकाश जो है आप लोग देखेंगे तो तेरह दिन है। और ये आप लोग देख रहे होंगे कि टोटल रविवार जो है आप लोग को बावन दिन को आएगी, बावन दिन, और कुल अवकाश जो है टोटल आप लोग को जो है पैंसठ दिनों के लिए होगी। तो इस तरह से जो है आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे आप लोग जो है 2024 हो या दो, 2023 हो, इन दोनों में जो है टोटल आप लोग को जो है तेरह ही अवकाश आप लोग को दिया गया है। इसमें सिर्फ जो है आप लोग देखेंगे तो भैया दूज और दीपावली और बसंत पंचमी को जो है यहाँ से हटा दी गई है और इसी में सभी पर्व में जो है एक दिन दो दिन करके बढ़ा दिया गया है, ठीक है। और इस तरह से जो है आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे आप लोग को जो है फर्स्ट ही नंबर में आप लोग को जो है यहाँ पे 2023 ही में आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे 2023 में ही आप लोग देखेंगे बसंत पंचमी जो है यहाँ पे आप लोग को 26 जनवरी की थी। और यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो दीपावली जो है आप लोग को दिख रही होगी और भैया दूज, ये तीन को हटा के यानी कि आप लोग यहाँ पे देखेंगे तो टोटल जो है तेरह दिन का जो है आप लोग को अवकाश दिया गया था। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग को जो है सेम ही डेट यानी कि जो है जितना आप लोग का अवकाश थी उतना ही अवकाश जो है अभी आप लोग को जो है 2024 में भी दिया गया है और इससे पहले 2023 में था उतना ही अवकाश थी जितना आप लोग को देख रहे होंगे तेरह। टोटल आप लोग को रविवार मिला के आप लोग को जो है पैंसठ दिनों के लिए आप लोग को anganwadi anganwadi सेंटर को जो है आप लोग को क्लोज करनी है। बाद बाकी आप लोग को जो है टोटल जो है बावन दिन जो है आप लोग को ऑटोमेटिक जो है Poshan Tracker में anganwadi जो है क्लोज रहेगी, क्योंकि आप लोग का comment आया था कि हमें जो है बसंत पंचमी और यहाँ पे दीपावली का जो है छुट्टी नहीं दिख रही है, ठीक है, मान लीजिए नहीं है, लेकिन आप लोग को टोटल जो है आप लोग देख रहे होंगे कि यहाँ पे जो है तेरह दिन का जो है आप लोग को छुट्टी दिया गया है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे होनी चाहिए क्योंकि आप लोग को जो है दीपावली है या बसंत पंचमी है, ये महत्वपूर्ण दिन होती है। बाद बाकी आप लोग को जो है किसी भी प्रकार का न्यूज़ आती है तो आप लोग को ज़रूर इसी तरह से जो है बताते रहेंगे। बाद बाकी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो थैंक यू.